हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे 21-24 सत्र वाले का और जिनका एडमिशन चल रहा है उसके बारे में। अभी चूँकि छठा मेरिट लिस्ट के बाद सब्जेक्ट में चेंजेज करने का मौका दिया गया था, जो भी ऑप्शन चेंज करना चाहता है, कॉलेज चेंज करना चाहता है या जहां पर सीट खाली है वहां पर आपने अप्लाई किया होगा या करना करने के लिए कहा गया था। इसके लिए दो डेट दिया गया था, पच्चीस छब्बीस, फिर बढ़ा करके सत्ताईस अट्ठाईस तक दिया गया। और उनतीस तारीख को ये लेटर चूँकि पहले का है, इस अट्ठाईस का ही है, इसलिए इसमें कहा गया है कि उनतीस को मेधा लिस्ट सातवां वाला आएगा और उसके आधार पर एडमिशन किया जाएगा। उसके लिए एक तारीख तक डेट दी गई है कि यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर आप एक तारीख तक ऑनलाइन पेमेंट करके आपको ऑफ़र लेटर निकाल लेना है। वो पाँच बजे तक ही लिंक ओपन रहेगा। तो आज चूँकि उनतीस तारीख हो गया है, मेरिट लिस्ट भी आ गया है, कट ऑफ लिस्ट भी आ गया है, तो जिनका सिलेक्शन हुआ है वो यथाशीघ्र जल्दी से जल्दी जिस कॉलेज में सिलेक्शन हुआ है वहाँ पर जाके एडमिशन आप करा लीजिए। एक तारीख तक ही होना है और भी कई काम हो रहा है, कॉलेज में भीड़ भाड़ भी हो रहा है, इसलिए इसी बीच आपको काम करना है, तो लेट करने से फ़ायदा नहीं है, प्रॉब्लम हो जाएगा बाद में। दूसरा है कि इसका दो तारीख तक दिया गया है कॉलेज को अपडेट करने का, तो एक दिन बाद तक कॉलेज को हमेशा ही टाइम दिया जाता है कि अगर उस दिन शाम तक नहीं कर पाए तो अपडेट वो अगले दिन कर सकता है। लेकिन ये कॉलेज के लिए है, विद्यार्थी के लिए नहीं है। विद्यार्थी को एक तारीख तक ही ऑनलाइन करना होगा। और महाविद्यालय दो ग्यारह को अवश्य नामांकित हो जाएगा और छात्रों का उनका अपडेट होने पर अपडेट होता है तो आपको मैसेज और ईमेल के द्वारा सूचना भी प्राप्त हो जाती है। अब आगे बात करेंगे कि सीट जो दिखता है वेबसाइट पर कितना खाली है और कट ऑफ में क्या डिफरेंस हुआ है, उसको कट ऑफ को और उस खाली लिस्ट को हम लोग देख करके समझ समझने का प्रयास करेंगे कि कितना सीट खाली है, कितने लोगों का सिलेक्शन कैसे होता है। तो चलते हैं हम लोग उस वेबसाइट पर जो वी के एस यू ऑनलाइन है। वी के एस यू में किस सब्जेक्ट में कितना सीट है इसको देखने के लिए गूगल में हम सर्च करते हैं V K S U. V K S U online आप सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा। इस तरह से आपको वेबसाइट पर पहुंचाया जाएगा। आप वेबसाइट पर जाकर के देखेंगे कि होम पेज पर कितने सूचनाएँ हैं। वहाँ पर अप्लीकेंट लॉगिन करके आप एंट्री कर सकते हैं, अपना लॉगिन करके जो भी काम करना है, चेंज करना है, वो सब कर सकते हैं। सूचनाएँ देखिए यहाँ पर दिया गया कि पेमेंट आप करते करते हैं तो अगर फेल हो जाता है तो आपको इंतज़ार करना है, अड़तालीस घंटे के अंदर वो सब कुछ ठीक हो जाता है। ये कट ऑफ लिस्ट जो 7th list अभी आया है उसके बारे में है। एग्ज़ाम फॉर्म भरने के लिए ये सूचनाएँ हैं। यहाँ रेट से जो दिया गया है यहाँ पर क्लिक करके एग्ज़ाम फॉर्म भरते हैं हम लोग। और स्नातक प्रवेश आवेदन है, यानी यूजी एडमिशन फॉर्म जब अप्लाई होता है तो यहाँ पर अप्लाई करने के लिए ये लिंक हाईलाइट हो जाता है। और ये पीजी का भी हाईलाइट हो जाता है, पीजी में आवेदन जिसको करना है। और अप्लीकेंट लॉगिन और कॉलेज लॉगिन से यहाँ पर लोग एंट्री करते हैं अपने अकाउंट में। तो यहाँ नीचे देखिए सीट अवेलेबिलिटी लिखा हुआ है, सीटों की उपलब्धता। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सीट दिखाया जाता है कि सब्जेक्ट में कितना है, तो आपको सब्जेक्ट चुनना है। जैसे कि हम देख लेते हैं हिस्ट्री ऑनर्स का। हिस्ट्री ऑनर्स का देखते हैं हम अपने कॉलेज के के लिए एम बी कॉलेज का सीट देखते हैं कि कितना सीट है और डिस्ट्रिक्ट Buxar चुनते हैं। तो तब यहाँ पर सो बटन दबाते हैं। सो दबा करने पर आपके सामने यहाँ पर लिस्ट निकलता है, जो देखिए 501 कोड एम बी कॉलेज का है, 400 टोटल सीट है, जिसमें से 34 वैकेंट दिखा रहा है। अच्छा से देख लीजिएगा। एल बी टी कॉलेज का सबका अलग-अलग यहाँ पर दिखा हुआ है। एक तरह से हम इस तरह का काम करेंगे कि 34 सीट वैकेंट है तो 34 लगता है कि इतने विद्यार्थी का जिन्होंने अभी चेंजेस किया है ऑप्शन सब्जेक्ट ये सब चीज़ करके जो हिस्ट्री में आया है, उन सब का क्या 34 व्यक्ति का सिलेक्शन हो गया है, सबका हुआ है। तो इसको देखने के लिए हम चलेंगे होम पर और वहाँ पर फिर से आपको देखना है कि कैसे क्या हो रहा है। V K S U online फिर से सर्च कर लेते हैं, डायरेक्ट होम पर चल जाएंगे। यहाँ पर कट ऑफ में जाके देखते हैं हम, कट ऑफ से समझ में आएगा। देखिए ये कट ऑफ खुल गया है, इसमें 500 कोड देखना है, 501 जो एम बी कॉलेज का है।
देखिए ये सब्जेक्ट का कोड है, यहाँ पर एम बी कॉलेज का लाइन में देखेंगे, यहाँ से दिख रहा है। और ऊपर देखिए कैटेगरी वाइज लिखा हुआ है, unreserved, E W S, B C one, B C two, B C girl, S C, S T, ये सब कॉलम बना हुआ है अलग अलग से है कि सब्जेक्ट में कितना सीट खाली है। तो इसको इस तरह से करके देखते हैं ताकि वो ऊपर में भी दिख जाए। अब यहाँ पर कॉलम देखेंगे आप हिस्ट्री सब्जेक्ट का। हिस्ट्री सब्जेक्ट में देखिए यहाँ दिखता है कि कितना कट ऑफ गया है। हिस्ट्री में इक्यासी कट ऑफ गया है, इक्यासी से ऊपर वाले का हुआ है। ये किस कैटेगरी में हुआ है? ई डब्ल्यू एस में हुआ है। ई डब्ल्यू एस में इक्यासी पर हुआ है, बी सी वन खाली है, जनरल में भी जीरो है और बी सी टू भी जीरो है, बी सी गर्ल भी जीरो है, ठीक है, एस सी भी जीरो है, एस टी भी जीरो है। इसका क्या मतलब हुआ? जहाँ जहाँ भी जीरो दिख रहा है इसका मतलब है कि इस कैटेगरी में अब कोई सीट नहीं बचा है। जनरली आप देखेंगे कि अनरिजर्व्ड कैटेगरी जो है, जो जनरल कैटेगरी है, उसमें चूँकि सभी कैटेगरी वाले आ जाते हैं और सीट वो शुरू में ही फुल हो जाता है तो वो सीट भर गया है। लेकिन जो रिजर्व कैटेगरी के हैं, चाहे ई डब्ल्यू एस वाले हों, B C one, B C two वाले हों या B C girl, S C, S T है, तो इस कैटेगरी में अगर स्टूडेंट कम है तो इनका सीट खाली रह जाता है और टोटल सीट कितना खाली है वही वहाँ वेबसाइट पर दिख रहा था सीट अवेलेबिलिटी में। अब आप सोच रहे होंगे जैसे कि चौंतीस सीट खाली है हिस्ट्री में एम बी कॉलेज में, तो चौंतीस लोगों का हो जाएगा, तो कोई गारंटी नहीं है कि चौंतीस लोगों का होगा, क्योंकि वो चौंतीस सीट जनरल का नहीं है, वो सीट किसी खास रिजर्व कैटेगरी का है। चूँकि आप यहाँ देख रहे हैं कि सिर्फ सिलेक्शन ई डब्ल्यू एस में हुआ है, यानी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का वो सीट खाली है और ये B C one, B C two सब में जीरो है। तो इसका दो अर्थ होता है, या तो इस कैटेगरी में सीट खाली नहीं है इसीलिए किसी का भी सिलेक्शन नहीं हुआ, किसी ने अप्लाई भी किया तो उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, या दूसरा बात ये हो सकता है कि इन S C S T category में भी सीट खाली हो, हो सकता है, लेकिन किसी ने अप्लाई ही नहीं किया, इसलिए सिलेक्शन किसी का नहीं हुआ, जीरो पर रहा। तो दो तरीके हैं, लेकिन हम लोगों को जो वहाँ पर सीट दिखा खाली, तो वहाँ पर स्पष्ट नहीं किया गया कि किस कैटेगरी में कितना सीट खाली है। वहाँ पर टोटल सीट दिखा दिया गया कि बत्तीस सीट खाली है, चौंतीस सीट खाली है, पचास सीट खाली है, ये टोटल सीट दिखाया जाता है और हम लोगों को भ्रम की स्थिति हो जाती है। तो यूनिवर्सिटी थोड़ा सा अगर उसको पारदर्शिता के माध्यम से दिखाता कि इस कैटेगरी में इतना सीट खाली है तो और सुंदर होता। चलिए भविष्य में ऐसा हो सकता है कि उस सीट को डिक्लेयर कर दिया जाए कि किस कैटेगरी में कितना सीट है। अब आगे और बात करते हैं।
अभी हम लोगों ने देखा कि वेबसाइट पर किस तरह से हम लोग सीट का कितना खाली है, कितना भरा हुआ है, कितना टोटल सीट है, ये सब चीज़ देख सके। और फिर मेरिट लिस्ट आया, कटअप लिस्ट भी आया, उसमें कितना नंबर पर सिलेक्शन हुआ है ये हम लोग जान पाए, कितने नंबर पर सिलेक्शन हुआ, किस कैटेगरी में हुआ। चूँकि स्पष्ट रूप से कैटेगरी का नहीं पर वहाँ पर नहीं दिख रहा था वेबसाइट में, इसलिए हम लोग इस चीज़ को नहीं समझ पाए कि किस कैटेगरी में सीट खाली है, पहले नहीं जान पाए। कट ऑफ लिस्ट आ गया, अब जानने से कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि चेंज नहीं कर सकते हैं। तो ये सातवां लिस्ट आया है, जिनका आ गया है नाम वो तो एडमिशन करा ही लेंगे, लेकिन जिनका नाम नहीं आया है उनको थोड़ा वेट करना है। यूनिवर्सिटी पूरी तरह से स्पष्ट नहीं बोल रही है, ऐसा उम्मीद है कि अगला एक और लिस्ट आए, आठवां लिस्ट आए। कंफर्म न्यूज़ नहीं है ये, लेकिन चूँकि पहले ही हर बार यूनिवर्सिटी बोलती है कि अब लास्ट अंतिम ये लिस्ट है, तो बहुत स्पष्ट हम लोग नहीं रहते हैं। लेकिन जैसे ही लिस्ट बनाने की बारी होती है, सीट खाली रह जाता है, तो नेक्स्ट लिस्ट आएगा, मेरिट लिस्ट, इसकी चर्चा होने लगती है। तो आठवां लिस्ट भी आने की उम्मीद है संभवतः, और आठवां के बाद तब स्पॉट एडमिशन होगा। उसमें किसी आरक्षण नियम का लाभ नहीं मिलता है, उसका पालन नहीं क्या करना पड़ता है। अभी जैसे कैटेगरी वाइज सीट निकलता है, स्पॉट में वो सिस्टम नहीं रहता है। स्पॉट में टोटल सीट जो खाली रहेगा उस पर जो व्यक्ति आएगा उसका एडमिशन लिया जाता है। ज़्यादा अगर आ गया तो फिर वहाँ पर मेरिट लिस्ट बनता है, लेकिन वो सिर्फ नंबर के रूप में बनता है एज ए होल, वो कोई कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन के आधार पर नहीं बनता है। तो इसलिए उसमें आपको उम्मीद रखना है, आपका एडमिशन ज़रूर हो जाएगा जिनका सिलेक्शन इस सातवें लिस्ट में नहीं हो सका है। तो एक ये कहना है, इसके लिए डेट आगे बढ़ाने की उम्मीद बहुत ही कम है, इसलिए आप लोग विलम्ब ना करें, कॉलेज में आकर के जल्दी से जल्दी सारा अपडेट करवा लें। आपको दो जगह ऑनलाइन करना होगा, एक बार बी के एस यू की वेबसाइट पर, दूसरी बार कॉलेज के वेबसाइट पर। दोनों जगह कुछ पेमेंट है, पेमेंट करने के बाद कॉलेज में वेरीफाई करना पड़ता पड़ता है। वेरीफाई कराने के बाद जमा कर देंगे तभी आपका एडमिशन कन्फर्म माना जाएगा। बीच में छोड़ने पर आपका वो एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। तो इसलिए ध्यान रखें, आपको कॉलेज से भी वेरीफाई करा ही लेना है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर दूसरे वीडियो में कुछ और जानकारी के साथ। धन्यवाद।